मिलेगी इन्हें और सफलता को अपने चरम तक पहुंचाने। को हम साकार रूप जरूर दें, लेकिन साथ ही साथ आने वाली पीढ़ी को, जो हमारे नौनिहाल हैं, जो हमारे छोटे बच्चे हैं, उनको देखिए, समाज में विभिन्न प्रकार की कुरीतियां आज फैली हुई हैं, समाज विभिन्न झंझवाटों से झूल रहा है। उस दिशा में हमारे जनपद के ही होनहार नौजवान साथी हैं जिन लोगों ने एक रॉक बैंड बनाया है, क्यूरियस बैंड, और समय समय पर ये समाज में जो भी फैली हुई बुराइयां हैं और समाज को जागृत करने के लिए अपना योगदान देते रहते हैं। उस कड़ी में 1090 जो महिला सशक्तिकरण के लिए, वुमेन्स पावर के लिए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा 2012 में ये योजना चलाई गई थी और तब से ये योजना निरंतर रूप से सफल होती जा रही है और काफ़ी प्रभावी भी रही है। उस दिशा में इस क्यूरियस बैंड के जो राम शर्मा हैं और उनके साथी हैं, जनपद जौनपुर के होनहार नौजवान हैं, लोगों ने पूरे प्रदेश भर में बीड़ा उठाया है कि जगह जगह जाकर जन जागृत करेंगे और लोगों को इससे अवेयर करेंगे, जिससे समाज में महिलाओं के प्रति लोगों का भाव बदले और महिलाएं स्वयं में सशक्त होकर अपने आप को समाज में अच्छे मुख्य धारा में प्रस्तुत कर सकें।
सपा सरकार का ये कार्यक्रम था, क्या भाजपा सरकार में इसको पूरा मूर्त रूप दिया जा रहा है?
देखिए, कार्यक्रम निश्चित रूप से 2012 में ये दिसंबर 2012 में शुरू किया गया था और आज सत्ता परिवर्तन हुआ है, लेकिन मैं समझता हूं इस सरकार में भी निश्चित रूप से इस योजना को पूर्ण रूप से प्रभावी ढंग से लागू किया जा रहा है और लखनऊ जैसे शहर में और उत्तर प्रदेश में जो आंकड़े आते हैं, हम लोगों ने इसको सदन में भी पूछा है, तो आंकड़ों में निरंतर वृद्धि हुई है, लोग इससे अवेयर हुए हैं और महिलाओं का इस पर कॉल जाना ये निश्चित रूप से दर्शाता है कि महिलाएं अवेयर भी हैं इस, और इस दिशा में सरकारें बेहतर काम कर रही हैं।
लेकिन आर्थिक रूप से कहीं कोई सहयोग नहीं मिलता है। आप एमएलसी हैं, क्या आपकी तरफ से कुछ प्रयास किया जाएगा या आपका कुछ प्रयास होगा कि इन्हें आर्थिक तौर पर मिले, जिससे कि ये जो योजनाएं हैं इनको बेहतर तरीके से प्रचारित प्रसारित कर सकें?
देखिए देखिए निश्चित रूप से सरकारें ऐसा काम करती हैं कि जो बहुत सारे इवेंट प्रस्तुत करने वाली जो टीमें होती हैं, जो बैंड हों या लोकगीत के माध्यम से, तमाम ऐसे लोगों से सरकारें टाई अप करके उनको खर्चे भी देती हैं और उनके खर्चे को वियर करती हैं। तो आगे चल के ये जनपद जौनपुर का हम लोग प्रतिनिधि के रूप में जनपद जौनपुर के एमएलसी हैं और यहाँ की ये टीम है, तो निश्चित रूप से मैं प्रयास करूँगा कि ये अपने आप को निखारें और सरकारों से इनका टाई अप कराकर अच्छी दिशा में कार्य करें और सरकारें इनको सहयोग।